Good morning students and welcome to your maths class. पिछली क्लासेस में हम लोग ने पिक्चर काउंट करके और लाइंस बना के एडिशन सीखा था। इस बार हम लोग फिंगर्स पे काउंट करके एडिशन सीखेंगे। तो आप लोग तैयार हैं? चलिए फिर हम लोग एडिशन सीखते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, पहले नंबर्स हैं थ्री और टू। पहले हम लोग हमेशा इस साइड का काउंट करते हैं, उसके बाद जो दूसरे साइड पे रहता है लेफ़्ट साइड पे, उसे काउंट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग को दिया हुआ है थ्री प्लस टू, तो हम लोग इसको किस तरह काउंट कर सकते हैं? आप काउंट करिए वन टू थ्री। अब आप काउंट करिए वन टू, ऐसे आप लोग काउंट करिए और ऐसे यहाँ पे थंब रखे रहिए। फिर टोटल जहाँ से आप लोग ने काउंट किया था वहाँ पे देखिए, यहाँ से आप लोग को थंब नहीं हटाना है, हम हटा दे रहे हैं लेकिन तो क्या होगा, one two three four five, answer आया फाइव। तो फाइव आप लोग को लिखना है। अब यहाँ पे वन लिखा हुआ है, यहाँ पे देखिए वन लिखा हुआ है, लेकिन वन के नीचे कुछ नहीं है, तो हम लोग वन एज इट इज़ लिख देंगे। उसी तरह यहाँ पे आप लोग को दूसरे टाइप का क्वेश्चन भी दिखेगा जिसके दोनों के नीचे है, तो हम लोग फिर से यहाँ टॉप पे सेवन है और नीचे ज़ीरो, तो काउंट करते हैं one two three four five six seven. तो सेवन हमने काउंट कर लिया है। अब सेवन के नीचे ज़ीरो है, ज़ीरो का मतलब कुछ नहीं होता, तो हम लोग टोटल काउंट कर लेंगे कितना हम लोग ने किया। यहाँ से आप लोग को थंब नहीं हटाना है, आप लोग को दूसरे हैंड से काउंट करना है, लेकिन हम फिर भी थंब हटा रहे हैं, ये आप लोग याद रखिएगा, यहाँ से थंब मत हटाइएगा। One two three four five six seven, हमारा आंसर आया सेवन। अब यहाँ पे देख लिए थ्री प्लस वन, तो ये भी one two three plus one, तो टोटल हम लोग काउंट करते हैं, टोटल होगा वन टू थ्री फोर, हमारा आंसर आया फोर। तो इस तरह आप लोग को ये पूरा पेज अपनी कॉपी में अच्छे से कंप्लीट करना है। Okay, thank you.